Hello everyone, welcome back to my channel Rizwana Asif और मैं हूँ रिजवाना, आपकी दोस्त एंड आपकी होप। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो गाइज़ आज है हमारी winter hair care सीरीज़ का डे थ्री। जी हाँ गाइज़, आज मैं आपके साथ दोबारा से एक क्लिनज़र, हेयर क्लिनज़र आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, या फिर आप बोल सकते हो हेयर रिंस वाटर आप बोल सकते हो इसे, आपके आप जो नाम देना चाहो आपकी मर्ज़ी। तो बहुत ही ज़्यादा गज़ब का एक अगेन क्लिनज़र आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। गाइज़ मैंने इससे पहले एक और क्लिनज़र आपके साथ शेयर किया था जिसमें सिंपली मैंने जिंजर का ही इस्तेमाल किया था, लेकिन बहुत सारे कमेंट्स मुझे आए कि आ, मतलब जिंजर के अलावा हम कुछ और इसमें ऐड कर सकते हैं। तो here I am आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन लेकर। तो यहाँ पर आज मैं आपको बताऊंगी कि जिंजर के साथ आप अगर आपके बालों में फॉलिकल्स की प्रॉब्लम है या स्प्लिट्स की प्रॉब्लम है, यानी दो मुँहे बालों की प्रॉब्लम है, या आपके बालों में शाइन नहीं है, आपके बालों में जान नहीं है, तो आप अदरक के साथ क्या ऐड कर सकते हैं वाटर के अंदर से, ठीक है। तो यहाँ पर आज मैं आपको बताने वाली हूँ, वीडियो को ध्यान से देखिएगा, ठीक है। अभी आप कंफ्यूज हो रहे होंगे कि इसमें मैंने क्या ऐड किया हुआ है, बट don't worry, मैं सब कुछ बताने वाली हूँ। तो वीडियो अगर अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कर दें। अभी चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब का बटन प्रेस करके मेरी फैमिली का हिस्सा आप बन सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत हमारी फैमिली है, बन रही है धीरे धीरे और बनना स्टार्ट भी हो चुकी है, तो आप भी इस फैमिली का हिस्सा बन सकते हैं। सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करना है आपको। तो चलिए अब मैं आपको बता देती हूँ कि फ़र्स्ट इंग्रेडिएंट हमारा इसमें क्या है। तो गाइज़ फ़र्स्ट इंग्रेडिएंट मैं यहाँ पर इस्तेमाल कर रही हूँ कोरिएंडर। देख सकते हैं आप, कोरिएंडर लीव्स का मैंने इस्तेमाल किया है। सर्दियों का सीज़न है, बहुत ईजीली आपको कहीं भी कोरिएंडर लीव्स मिल जाती हैं और काफ़ी अच्छे प्राइस पर मिल जाती हैं, ठीक है। तो यहाँ पर तीन से चार आप पत्तियाँ ले सकते हैं या फिर इसकी टहनियाँ आप बोल सकते हैं, ठीक है, ले सकते हैं। और उसकी लीव्स आपने ले लेनी है सारी, ठीक है, अच्छे से चॉप कर लेना। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट है हमारा जिंजर, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छे क्लिनज़र का काम करता है। साथ ही साथ आपकी स्किन में ब्लड सर्कुलेशन, आपके स्कल्प में ब्लड सर्कुलेशन की जो डेंसिटी होती है उसे बढ़ाता है। इससे आपके हेयर ग्रोथ को बहुत अच्छा एक सपोर्ट मिलता है। तो यहाँ पर गाइज मैं आपको बताना चाहूँगी कि आप सिर्फ़ और सिर्फ सिंपल घर की चीज़ों से ही बहुत ही बेहतरीन तरीके से अपनी hair care कर सकते हैं, अपनी स्किन केयर कर सकते हैं। अगर आपको मेरी वीडियोज़ अच्छी लगती हैं, मेरे कंटेंट अच्छे लगते हैं, तो प्लीज़ मेरी वीडियोज़ को लाइक करके आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। और उसके साथ ही साथ अगर आपको लगता है कि ये वीडियो आपकी फैमिली एंड फ्रेंड्स के लिए हेल्पफुल है तो उनके साथ आप शेयर भी कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर हमने अदरक ले लिया, हरा धनिया भी ले लिया है हमने। अब हम ऐड करेंगे इसमें 10 से 12 काली मिर्च। जी हाँ गाइस, काली मिर्च आप लोग जानते होंगे, आप में से बहुत लोग जानते होंगे कि काली मिर्च जो है हमारी स्किन को बहुत अच्छे से क्लीन करती है। अगर आपके स्किन पर, आपके स्कल्प पर इन्फेक्शन की कोई प्रॉब्लम है तो उसे कम्प्लीटली कम्प्लीटली ये क्योर करती है, अच्छे से फिक्स करती है। अब आपने क्या करना है, सारी चीज़ों को लेना है और एक बाउल में डालना है और आपने एक बाउल में पानी डालना है लगभग एक गिलास के करीब, ठीक है। एक से डेढ़ गिलास आप पानी डाल सकते हैं। उसके अंदर आपने अदरक, धनिया और काली मिर्च का पाउडर जो आपने बनाया है, और यहाँ आपको मैं एक सजेशन देना चाहूँगी कि आप मार्केट वाले काली मिर्च पाउडर का इस्तेमाल ना करें, आप घर पर काली मिर्च लेकर आएँ, उसे पीछे पीस लें अच्छे से और या कूट सकते हैं और उसको फिर आप इसमें ऐड करें। यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ जब तक हमारा ये पानी उबल रहा है, अगर डेढ़ गिलास आप पानी लेते हैं तो आप इसे इतनी देर पकाएंगे कि आपका डेढ़ गिलास पानी एक गिलास पानी के करीब रह जाए। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं आपको दिखा रही हूँ शैम्पू। तो इस पानी को जब हम उतार लेंगे, गैस से फ्लेम से उतार लेंगे, तब हम इसमें शैम्पू ऐड करेंगे। तो आप कोई भी करंटली जो आप अपने फ़िलहाल में शैम्पू इस्तेमाल कर रहे हैं वो आप इसमें ऐड कर सकते हैं। मैं आपको दिखा रही थी जो मैं इस्तेमाल कर रही थी। मैं गुड वाइब्स का अनियन शैम्पू इस्तेमाल कर रही हूँ काफ़ी लॉन्ग टाइम से और काफ़ी अच्छा है। मैं कोई प्रमोशन नहीं कर रही हूँ बट अच्छा है इसलिए मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आप कोई भी अपना फेवरेट यहाँ पर ले सकते हैं शैम्पू। मैंने यहाँ पर पानी को कर लिया है अच्छे से स्टेन, आप देख सकते हैं, और ये पानी बहुत ज़्यादा गर्म है, आपको इतना गर्म पानी इस्तेमाल नहीं करना है। उसके बाद मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ लगभग एक से डेढ़ चम्मच यहाँ पर जो मेरा डेली यूज़ में मैं शैम्पू इस्तेमाल करती हूँ वो। तो शैम्पू बहुत ही अच्छे से आपकी स्किन को, आपके स्कल्प को क्लीन करता है, बट अगर आप इसे इस तरह से इस्तेमाल करते हैं तो ये जो शैम्पू है और भी ज़्यादा पावरफुल बन जाता है। मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ winter hair care रूटीन, जिसमें मैं आपके साथ बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग एंड गज़ब की रेमेडी शेयर कर रही हूँ हेयर से रिलेटेड, hair care से रिलेटेड। सो गाइज़, अगर आपको ये सीरीज़ पसंद आए तो प्लीज़ मेक श्योर मेरी इस सीरीज़ को प्यार दीजिए ताकि मैं और भी ज़्यादा मोटिवेट होकर आप लोगों के साथ बेहतरीन से बेहतरीन वीडियोज़ शेयर करूँ। प्लीज़ सपोर्ट मी गाइज़, मुझे आपके सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। जस्ट because मैं काफ़ी टाइम से जॉब कर रही हूँ बट मुझे वो परफॉर्मेंस नहीं मिल रहा है, वो मुझे नहीं मिली है अभी एनर्जी जो आप लोगों से मुझे चाहिए, वो प्यार नहीं मिला है अभी। तो प्लीज़ मेरी वीडियोस को प्यार दीजिए। प्लीज़ मेरी वीडियोस अगर अच्छा, आपको अच्छी लगा करें तो लाइक किया कीजिए। चैनल पर अगर नए हो तो अगर आप नए हो, पहली बार मेरे चैनल पर आए तो सब्सक्राइब कर लेना, लेकिन अगर आप पहले से मेरी वीडियोस को देखते हो दोबारा <laughs> सब्सक्राइब मत करना क्योंकि फिर अनसब्सक्राइब हो जाता है, ठीक है। बहुत से व्यूअर्स मेरे ऐसे ही होते हैं, मुझे ज़्यादा प्यार देने के चक्कर में दोबारा से चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और चैनल अनसब्सक्राइब हो जाता है और उन्हें पता भी नहीं चलता, ठीक है। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया तो डोंट वरी, दोबारा से सब्सक्राइब करने की ज़रूरत नहीं है। मैंने ये उन लोगों के लिए कहा जिन्होंने मेरे चैनल पर पहली बार विज़िट किया है। ओके जी, ये था मेरा वीडियो। अब आपने क्या करना है, अच्छे से आप जब आप नहाने जा रहे हैं ना तब आप इसे अपने बालों पर अच्छे से अप्लाई कर लीजिए और अपने बालों को अच्छे से धो लीजिए इसके साथ, और एक से दो मिनट आपको इसके साथ मसाज करनी है। और मसाज करने के बाद एक से दो मिनट तकरीबन आपको इसे अपने बालों में ऐसे ही छोड़ देना है। उसके बाद नॉर्मल वाटर के साथ आप वॉश कर सकते हैं। उसके बाद आपको कोई ऑयलिंग नहीं करनी है, रात में आप ऑयलिंग कर सकते हैं और सुबह आप दोबारा से वॉश कर सकते हैं। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया और मज़ेदार लेकर, तब तक के लिए बाय बाय।